दोस्तों, Karnataka विधानसभा चुनाव में अपनी जीत का परचम लहराने वाली congress ने मुस्लिम वोटरों को एकजुट करने में कामयाबी हासिल की है, जिसकी झलक नतीजों में साफ दिखती है। दरअसल इस चुनाव में 9 मुस्लिम उम्मीदवारों ने जीत हासिल की है और सभी कांग्रेसी हैं। ऐसे में कहा जा सकता है congress मुस्लिम वोट बैंक को एकजुट करने में सफल रही है। Karnataka में मुस्लिम मतदाताओं की संख्या करीब 13% है। Karnataka चुनाव में congress ने मुसलमानों के लिए 4% आरक्षण बहाल करने का वादा किया था, जिसे बीजेपी सरकार ने खत्म कर दिया था। शायद यही वजह रही कि congress को इसका फायदा मिल गया। आपको बताते चलें कि congress ने इस चुनाव में 15 मुस्लिम उम्मीदवारों को टिकट दिया था, जिसमें से 9 ने जीत हासिल की। वहीं जेडीएस ने 23 मुस्लिम उम्मीदवारों को खड़ा किया था, लेकिन कोई भी जीत हासिल नहीं कर सका। असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी ऑल इंडिया मजलिस ए इत्तेहादुल मुसलमीन यानी AIMIM ने 2 सीटों पर चुनाव लड़ा था, लेकिन उसे कुल वोटों का 0.02% ही वोट हासिल हुआ। PFI के राजनीतिक संगठन SDPI का भी कुछ ऐसा ही हश्र हुआ, क्योंकि उसके 16 उम्मीदवारों में से कोई भी खाता नहीं खोल सका। congress की किस रणनीति ने मुस्लिम वोट बैंक को एकजुट किया? आप इस मुद्दे पर क्या सोचते हैं? कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर लिखें।